हालो फ्रेंड्स मैं लट्टू स्वागत करती हूँ आपका अपनी चैनल पेज इसका नाम है हिमाचली ब्लॉगर एंड ब्यूटी लट्टू तो आज के जो ब्लॉग है न कुछ हटके होने वाला है मतलब इसमें मैं जो सूट की अल्टेशन आपको सिखाऊंगी ब्लॉग में कुछ न कुछ ग्यान भी तो होना चाहिए तो यहां भी न मैं नाइरा कट सूट की अल्टेशन कर रही हूँ इससे पहले मैंने एक फ्रॉक कुरूती की अल्टेशन की थी जो मैंने प्रीवेस ब्लॉग में आपको बता दी थी तो जब मैं ऐसा कुछ काम करती तो ब्लॉग म आप देख सकते हो अगर यहां से आपकी जो हीप यहन है बहुत खुला है यह अगर आपको कम करना है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा यहां से आपको सलाई निकालनी पड़ेगी इसकी जो हीप वाली सलाई लगी होगी वो आपको यहां से निकालनी पड़ेगी और फि पूरा जाधा निचे तक बढ़ा है तो फिर आपनी पूरा खोल देना है ये और फिर इसको भी यहां से इस तरह सी फोल्ड कर लेना है थीक रिजखने तक फोल्ड हो गए तब जो आपका कहीं जाके कम होगा तो मेरे यहां से जादा नहीं लग रा तो मैं सलये मैं नहीं खुलूंगी ज्यादा जंजट में मैं नहीं पढ़ूंगी और दुसरी तरफ देखी मैंने सेम तरीके से इसको कर लिया तो नाइरा कट भी बॉर्ड आराम से घर पे ही ओर्डर कर सकते हो यह देखे इस तरह से ठीका तरीका मैंने बता दिया बहुत जल्दी जल्दी में तो यह दो मेरी हो चुकी है अब मेरी तीसरी बची है तो इसके बाद आगए भी सरारा सूट की बारी और मुझे लगवक मैं एक साल के बाद इसके अलटेशन कर रही हूं आप समझ सकते हो और फिर आप बोलते हो कि शॉपिंग नी करती मैं तो कुछ ऐसे सूट रह जात में प्र Japon कुष आप सब्सी चार्यशन कर बाद समझा बाद करता है कि हमारे बास कपड़ मластनी नहीकर सबबंदिशन आए है कि कोडम सब्सी चाहिए कि अगर अब करगा एप एप सीजन जाने माल फूले हुआ है तो पता कि अगर आप सीखना चाते हो झीचान काम तो पर मैं कोसिस कर रही हूं कि मैं उसमें बस regular हो जाऊं उस channel पर क्यूंकि मेरा जो काम है वो वही है तो इसलिए मैं उस channel पर ज्यादा regular होंगी और बाकी एक suit तो देखे मैंने अल्टर कर दिया अब दूसरे suit की बारी है क्यूंकि यह जो suit पहले अभी है नाई रगट की बारी तो नाई इसे काम करना कोई फसंद नहीं करता है नहीं काम में देरी बहुत लगती है मैंने पूरी कुर्ती मतलब मुझे ऐसा लग रहा थे कि इतनी देर को मैंने पूरी कुर्ती स्टीच कर लेनी थी तो अभी मैंने पूरा ही यह मेरे को भी स्टीच करना पड़ा था क्यूंकि इनकी सिलाइयां कच्छी होती है तो इसलिए मैंने सार ये के करके सब को सिलाइयां दे थी और बाकी उसके बाद आ गई ये मेरे जो सरारा सूट है उसके बारी तो सरारा सूट का उसकी भी मैंने पूरी अल्टेशन की थी पहले जो सरारा था उसकी भी पूरी की थी और उसके बाद ये जो उपर मेरा फ्रॉक वाला इसा था उसके बाद उसके बाद हो गया यहां पर सुबा का टाइम और याज ना वही शुबी का स्कूल में प्रोग्राम है उसका डांस है पहले बार वह स्टेज के ऊपर डांस करेगी सिंगल तो नहीं है ग्रूप डांस है उसका तो बस उसको मैंने रेडी किया था इतना टाइम लगा था उसको सुबा सुबा मतलब जल्दी जल्दी में सारे काम निप्टाने पड़ते हैं तो बस मैंने जैसे अभी हुआ उसका मेकप कर दिया और यहां पर सुबा सुबा के नजारे हैं कुछ कमाल के निजारे यहां से आपको कैसा लगता है भी प्लीज कमेंट बोक्स में जरूर लिख ृच कर लेती हूं कि नए घर मेरी तो मैंने उसको यूज करूंगी उससी के उपर मैं वीडियो भी बनाया करूंगी तो फिर मैंने पूरा इसका नजारे पार्ट खोला यहां शेटर खोला मतलब हर चीज इसकी खोल चलेका कर दी वाकी साफ थाहती पूरी अच्छे से वैस आपकी अच्छे से और इसकी वाइलिंग करूंगी और फिर इसको दूप में छोड़ दूँगी तो हर एक पार्ट मतलब पूरे मैंने खोल दे थे इसके जो तरह भी मुझे लगा कि इसकी खोड़ना जरूरी है तो मैंने पूरे खोल दी वहला कि मैंने पूरी वीडियो तो आ लत्वारे फैसेंडी जाने चैनल पर विजिट करके आप सीख सकते हूं तो मसीन मैंने एकदम से भी रेडि कर ले थी अच्छे से वाइलिंग वगारा करके इसकी पूरी सफाई की फिर वाइलिंग की उसके बाद मैंने रख दिया था इसको दूप में अभी आप सुभी का देखिए अच्छा तो यह हो रहा है सुभी का डांस जो स्कूल की वीडियो थी उन्हें थोड़ी से आपके साथ शेयर की है और बताइए का सुभी कहां खड़ी है मैं देखना चाती हूं कितने गयस अच्छे से कर पाते हैं नहीं कर पाते हैं तो प्लीज बताइएगा मेरे को और है यड़ी हूं घर जो और की हैं दो आईएचल के राधीर को ँल है तो शेम करते हैं तो अ क्यों कितने हुड़ी है जी चैसी कर बताइएगा तो यह ईन्हें तो हैं जो है वा हुड़ी है यह फेजित मोच